नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Bharat Yojna पे। आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में Union Bank of India apprentice के बारे में। तो आप यहाँ पे कब से कब तक अप्लाई कर पाएंगे, इसके लिए टोटल वैकेंसी यहाँ कितना रखा गया है, क्वालिफिकेशन क्या क्या मांगा गया है, तो वो सब हम एक एक करके आपको यहाँ पे बताएंगे। चलिए एक एक करके यहाँ पे देखते हैं। यह है इसका notification, engagement of apprentice under apprentice. यहाँ से आप डेट देख सकते हैं। ये फॉर्म जो आपका 28 अगस्त से स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट जो है 17 सितंबर तक रहेगा। तो अगर आप एप्लीकेबल होंगे यहाँ अप्लाई करने के लिए तो जल्द से जल्द जाके ज़रूर अप्लाई कीजिए। नंबर ऑफ सीट्स यहाँ से देख सकते हैं, कैटेगरी वाइज में है, स्टेट वाइज में। आंध्र प्रदेश स्टेट के लिए टोटल जो है यहाँ पे 50 वैकेंसीज है, 50 सीट रखा गया है, जिसमें से आप यहाँ पे कैटेगरी वाइज में देख सकते हैं 21 जनरल के लिए, एससी के लिए 8, एसटी के लिए 3, ओबीसी के लिए 13, ईडब्ल्यूएस के लिए 5 रखा गया है और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 2 रखा गया है रिजर्वेशन। अरुणाचल प्रदेश के लिए 1 वैकेंसीज है, असम के लिए 4, बिहार के लिए 5, चंडीगढ़ के लिए 3। तो वो आप एक एक करके यहाँ से अपने स्टेट वाइज में यहाँ चेक कर सकते हैं। गुजरात, हरियाणा सभी स्टेट के लिए है यहाँ पे। तो नीचे आके अगर आप टोटल देखेंगे, यहाँ जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है 500 रखा गया है, जिसमें से जनरल के लिए 248, एससी के लिए यहाँ 64 है, एसटी के लिए 32, ओबीसी के लिए 115 और ईडब्ल्यूएस के लिए 41 रखा गया है। एज लिमिट मिनिमम जो है कम से कम आपका 20 साल होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे 28 साल रखा गया है, इससे ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए। एज में आपको यहाँ पे छूट भी मिलेगा, अगर आप शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते हैं तो 5 साल का छूट मिलेगा, ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो 3 साल, और पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, उन लोगों को 10 साल तक का यहाँ पे छूट मिलेगा एज में। Education qualification, graduation from recognised university या इंस्टीट्यूट, तो ग्रेजुएशन आपको कम से कम पढ़ाई किया हुआ होना चाहिए। Duration of training, duration of training is of 1 year, तो आपका 1 साल का यहाँ पे ट्रेनिंग रहेगा। ट्रेनिंग के दौरान आपको स्टिपेंड बेनिफिट यहाँ पे पेमेंट भी मिलेगा। The apprentice are eligible for stipend, 15,000 रुपया पर मंथ आपको मिलेगा। सिलेक्शन प्रोसीजर, तो selection of candidate who apply for engagement of apprentice in the bank after paying, तो आपका यहाँ पे जो है एग्ज़ाम लिया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस देख सकते हैं, कैंडिडेट हु अप्लाई एंगेजमेंट, तो यहाँ पे जो ऑनलाइन टेस्ट होगा ऑब्जेक्टिव टाइप लिया जाएगा। तो यहाँ पे जनरल फाइनेंस अवेयरनेस से आपका 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स, जनरल इंग्लिश से 25 question 25 marks, quantitative and reasoning aptitude से 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स, कंप्यूटर नॉलेज से 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स। टोटल यहाँ पे 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा, 100 मार्क्स का रहेगा, 60 मिनट आपको टाइम दिया जाएगा। उसके बाद आपका यहाँ पे नॉलेज और टेस्ट होगा आपका लोकल लैंग्वेज का। तो इसके बाद आपका जो है फाइनल सिलेक्शन होगा। तो अगर आप एप्लीकेबल होंगे यहाँ अप्लाई करने के लिए तो जल्द से जल्द जाके ज़रूर अप्लाई कीजिए। यहाँ पे जो है आपका पेमेंट बताया गया है, जनरल ओबीसी के लिए 800 रुपये लिया जाएगा, फीमेल के लिए 600, एससी एसटी के लिए 600, पीडब्ल्यूडी के लिए 400 लिया जाएगा।